हिंदू का नियम और मुसल्मान का नियम, सीख और इशाई का नियम, मंदिर और मस्जिद का नियम, गिर्जा और गुरुद्वारा का नियम किसने बनाया? चो महिना के, मात्र चो महिना के हिंदू के लड़का, एक हिंदू का बच्चा, एक मुसल्मान का, एक सीख का और एक इसाई का चो चो महिना के बच्चे को एक कोठली में रखा जाए और किसी अंजान आदमी से कहा जाए, कि इसमें से मुसल्मान बला लड़का निकाल के लिए आओ ले आएगा? क्यों नहीं लाएगा? अब ही चारों बच्चा, इंसान है, अब ही वो सैतान नहीं बना है हिंदू बनना क्या है इंसानियत? हिंदू बनना सैतानी है आप अपने को हिंदू कहते हैं, इसका मतलब आप सैतान है, आप इंसान नहीं आप अपने को मुसल्मान कहते हैं, इसका मतलब आप सैतान है आप अपने को सीख कहते हैं, इसाई कहते हैं, तो आप इंसान नहीं साहब कबीर कहते हैं, हंसा तू तो सवल था हल की अपनी जाल रंग कुरंगे रंगिया ते और किया लगवार ऐ हंस जिस दिन तुम माँ के गर्व से बाहर आया था तेरी चाल बड़ी निराली थी उस दिन तुम्हारे अंदर कोई जातियता की भावना नहीं थी कोई संपरदाइकता की भावना नहीं थी कोई उच नीच की भावना नहीं थी कोई अवर्न सबर्न की भावना नहीं थी कोई छुआ छूत की भावना नहीं थी उस दिन तुम मांस मचली तारी दारू गाजा भांग भिरी सिक्रेट पांसो पारी नहीं था रहे था उस दिन तु चोर, बैमान, दलाल, गुजकोर हत्यारा बलतकारी भी नहीं उस दिन तुमको भगवान की कोई आवसकता नहीं थी भगवान की कोई जरूरी नहीं थी एक साल का बच्चा भगवान को खोजेगा, मंदिर जाएगा, मंदिर जाना चाहेगा, कोई मतलब नहीं, जाने की कोई आवा सकता नहीं, सद्गुरु कवीर कहते हंसा उस बच्चे को, साहिव कवीर ने हंस कहके पुकारा, ये बच्चा अभी हंस के समान है, हंसा तू तो सबल था, लेकिन आज तेरी चाल हल्की हो गई, क्यों, रंग कुरंगे रंगिया, रंग एक सीधा साधा सब्द है, उसमें कूप सर्ग लग गया, कू लग जाने से, रंग बिगर गया, रंग कुरंगे रंगिया, जब सरीर का विकास होता है, जब मानों की जवानी आती है, तो बच्चपन का रंग उतर जाता है, और जवानी में मनुष के उपर गलत रंग चड़ता है, क्या गलत रंग चड़ता है, काम का रंग चड़ता है, क्रोध का रंग, लोब का रंग, मोह का रंग, और अहंकार का रंग इसके उपर चड़ता है, और जो सही रंग है, वो उतर जाता है, सही रंग है, सत्य, दया, धैर्ज, सील, विचार, वो रंग उतरता है जवानी में, और गलत रंग चड़ता है, गलत रंग चड़ने के बाद, आप जो भी काम करेंगे, वो सही होगा कि गलत होगा, वो काम गलत होगा, और गलत होगा, तो आपके जीवन में विपत्ती आएगी, और जब विपत्ती आएगी, तो विपत्ती काल में भगवान का उदगाटन होगा, आप कहीं जा रहे हैं, आप कहीं असमसान भूमी मिल गया, भूत का भै हो गया, डर हो गया, दुख हो गया, तुरता भगवान को पुकार पे हैं, जय हनुमान ग्यान गुन सागर, जय कपे सति हो लोकव जागर, और चले गए अपने घर, तो चलेगा हलमान चली साथ, कि बंद हो जाएगा, अब हलमान जी से कोई मतलब नहीं रह गया, अब हम सकुसल घर आ गए अपना, अब क्यों पढ़ेंगे हलमान चली साथ, भीपत्ती में लोगों ने भगवान का उदगाटन किया, भगवान, सारे भगवान मनुष के द्वारा उदगाटी थाएं, भगवान कहीं है नहीं बाहर में, भीपत्ती काल में मनुष ने उदगाटन किया, और कोई एक दो परकार के भगवान नहीं है, हर जगह, हर देश, हर महादेश, हर इस्टेट, हर जीला, जीला अस्तर पर भगवान को बाच दिया गया है, अमेरिका का भगवान कौन है, रूस का भगवान कौन है, चीन का भगवान कौन है, सौधी अरब का भगवान कौन है, पाकिस्तान का भगवान कौन है, लंका का भगवान कौन है, नेपाल का भगवान कौन है नेपाल के लोगों ने हम लोग का कार्ज करम बराबर होता रहता है नेपाल में नेपाल के लोगों ने एक गरही माई का उद्गाटन किया है गरही माई उसके एक महिला है देउता महिला गरही माई पांच साल पर उसकी पूजा होती है गरीमाई के लगभग हिंदुस्तान से लेके और नेपाल तक के लोग मिलकर कम से कम एक से दो लाक पारा काटते हैं अगर वो सही है अगर वो देवी सुकसांती देने वाली है अगर वो देवी मुक्ष दाइनी है तो आपके हाँ तो देवी नहीं है यहां के लोगों को तो मुक्ष नहीं होगा है यह पक्षपाफ यह नियम बना बना कर और इतना दल आपके सामने ख़रा है इतना पंथ ख़रा है आपके सामने सारे लोग दिखभर्मित हो रहे हैं भगवान राम थे तो रमानंदी पंथ था चले गए तो गुरु लोगों ने चार दल बनाया निम्बकाचार्ग संकराचार्ग रमानंदाचार्ग और माधवाचार्ग चार दल में बढ़ गया भगवान बुद्ध थे तो दल एक था चले गए तो नियम बनाकर दल को दू दल में बाटा गया ही नियान और महायान बर्धमान महावीर थे तो दल एक था जैन धरम चले गए उनके अनुआई गुरु लोग अपना मात बरहाने के लिए दल को दू दल में बाटा स्वेतांबर और दिगंबर ये सारे नियम सद्गुरु कबीर ने अलग से कोई नियम इस दुनिया बालों को नहीं दिया अलग से कुछ करने के अनुमती नहीं दी है जो भी है सब प्राकिर्तिक बीजक से साहिब कहते हैं काहू के बचन ही फूरे काहू कारा माती मान बराई ले रहे हिंदू तुरुक जाती बात बोते असमान की मुद्धत नियारानी बहुत खुदी दिल राकते बूरे बुन पानी कहें कभीर कासों कहूं सब जग अंधा सांचे से भागी फिरै जूठे के बदू कोई बाचा सिद्धी में लगा है कोई कहता है मैंने कहा तो बारिस रुख गई तुफान रुख गया हैजा की बिमारी रुख गई जिसको मैंने कहा उसको नोकरी मिल गई जिसको मैंने कहा उसका बिमारी ठीक हो गया ये बाचा सिद्धी में नूट कमाने के लिए और सिस बनाने के लिए गुरु लोग ऐसा ऐसा हतकंडा अपना रहे हैं एक महात्मा जी ट्रें से यात्रा कर रहे थे जा रहे थे कहें डीच में टीठी आ गया कहा महात्मा जी टिकर देखाईए टिकर महात्मा जी ने कहा टिकर तो मेरे पास नहीं है कहा तो जुर्माना देना होगा कहा आप देख नहीं रहे हो कि हम सादू हैं कहा आपके जैसा तो बहुत सादू मैं देखा हूँ ट्रेन पर चड़े हैं तो किराया नहीं देजिएगा कहा हमको जादे तंग करोगे तो हम सराप दे देंगे कहा आपके जैसा बवाजी हम बहुत देखे हैं इस सराप से हमको डर नहीं आगे कोई स्टेशन पर गारी रुखी और टीटी महोदय ने महात्मा जी को घीच के बाहर कर दिया ठ्रेन्स महात्मा जी गए और प्लेटफॉर्म पर बैठ गए अब तो ड्राइवर सहब सीटी हाउरन दे रहे हैं गार सहब जंडी दिखा रहे हैं और गारी खूल नहीं गई हैं गारी तो आधा घंटा 45 मिनट तक श्टेशन पर रुकी रह गई अब तो यातरी में अफ़रा तपरी मच गया कि силь को कॉ लेत जाना किसी को कार खाना जाना किसी को होस्पी्टल जाना किसी को बैंक जाना किसी को भी दिया ले जाना किसी को हाट बजार करना सारे लोग बिकल हो गए इस्टेशन के बारा बावू से जाके का बारा बावू क्या हुआ गारी क्यों नहीं खूल रही है बारा बावू ने कहा कुछ तो हुआ नहीं मैंने तो लाइन कीरियर दे दिया है अब गारी क्यों नहीं खुल रही है कारण क्या है तो एक यातरी कहा कि यही टीटी महोद है साधू ववा को गर्दनिया देके उतार दिया उस समय से गारी नहीं खुल लही तो बारा वावु ने टीटी से कहा कि आप साधू ववा से माफी मांग लीजिये कि गारी खुल लहीं टीटी ने कहा ऐसा नहीं होगा हम माफी नहीं मांग सकते बारा वावु ने कहा तो जनता से मार खाईए टीटी को भैय हो गया अब जाके साधू ववा से माफी मांग लिया ववा हमको छमा कीजिए हमसे गलती हो छमा मांगा अगारी हवरं देके खोल गई अब तो साधू ववा के गरिमा महिमा की क्या ठीकाना है इतनी इनकी महिमा बरही लोग ने विचार किया कि इतना ताकत ही साधू में है कि इसके बुद्धी से ज्यान से पैतालिस मिनट इस्टेशन पर गारी रुकी रह गई अब ऐसा गुरू से कैसा गुरू चाहिए अब तो जब चेला बनना शुरू हुआ तो एक दू बरस बीते बीते दुचार लाग चेला महात्मा जी अब दुचार पांच बरस के बाद महात्मा जी जब मरने लगे तो जिसको इन्हों ने उत्रा धिकारी बनाया था जिसको कहा गुरू जी अब तो आप जा रहे मठ हम को दे दिये जमीन हम को दे दिये गाय भैस हम को दे दिये साड़ा चेला चटिया हमको दे दिये अई मंत्र ले जाके क्या किजिएगा ये भी तो दे दिजिए कि हम भी लोगों का उपकार करें महात्मा जी ने पूछा कौन मंत्र लेना है कहा जिस मंत्र से 45 मिनट स्टेशन पर गारी खरी रही वो मंत्र हमको चाहिए महात्मा जी ने कहा बेटा मंत्र से गारी नहीं रुकती है मैंने 5000 घूस ड्राइबर को दिया था 5000 रुपया घूस गाड को दिया था और 5000 घूस इस टीटी को दिया था 15,000 रुपया दिया आई इनको कह दिया मैं कि आधा धंटा से 45 मिनट तक इस टेशन पर गारी को रोक दो कि हमरा गुरुवई धंधा सुरू हो जाए 45 मिनट रोका 15,000 खर्चा अब तो लाक के लाक बन की बिदाई आ रहा बंदुओं ये गुरु लोगों की धंधा है अपना अपना महत्वा कांग्ची बनने के लिए अपना नाम समाचार पत्र में छबाने के लिए अपना नाम टेली वीजन पर लाने के लिए अपना नाम समाचार रेडियो से निकलवाने के लिए अपना महत्वकांग्ची बनने के लिए इन्नाना प्रकार के पंथ बना बना कर और सारी जंता के बुद्धी का उपरेशन तभी तो साहिव कबीर ने कहा पच्छा पच्छी के कारने सबजग रहा भुलान निर्पक्छ हो के जो भजे सोही संद्ध। आप लोग दिख्भर्मित होने किया वा सकता नहीं हैं। सद्धुरु कबीर ने आपके साथ कोई बैमानी नहीं किये। साहव कबीर ने आपके साथ कोई पक्छपात नहीं किया है। कोई आरी नहीं बांधा है। अगर आरी बांधे होते आज मुसल्मान भी साहव कबीर के बिचार से बहुत सारे मुसल्मान समद। साहव कबीर के बिचार से। उन्होंने तो असपस्त कहा मुसल्मानों से दीन में रखते हो रोजा, रात हनत हो गाय, यह खून वह बंदगी, कशकर खुष खुदा है। दीन भर अन नहीं खाते हो, पानी नहीं पीते हो, और जो रात्री हुई, साम हुई, तो कोई मुरगा काटते हो, कोई गाय काटते हो, कोई बकरी काटते हो, कोई उंट काटते हो, कोई दुम्मा काटते हो, एक तरफ खून की नदी बहाते हो, और दूसरे तरफ इबादत करत अल्ला कैसे खुश हो जाए असपास लूप से कहा खोजे अल्ला के नगरिया जनम के फूहरी खोजे अल्ला के नगरिया जनम के फूहरी पांचो बक्त नमाज गुजारे राखे तीसो रोजा घट के अंदर खुदा बसत है तिनको कभी नखोजा घट में चाही है अंधियारी या जनम के फूहरी कलमा परे रहीम पुकारे दिल में रहम न लाई धट के अंदर नूर बसत है तिनकर ख़वर न पाई पर गए माया के लहारी या जनम के फूहरी हाथ में हजरत कदम रसूले नहिन में नभी बिराजे मन मका काया है कावा सिर पर यन हद बाजे खोल के देखाना के वारी या जनम के फूहरी खोजे अल्ला के नगारी या जनम के फूहरी बंदूओं बड़ी समस्या है लोगों के सामने गुरू लोगों ने धर्म धुरंधर लोगों ने धर्मा धीकारी लोगों ने धर्म के परवर्तक लोगों ने बहूत बड़ा समस्या आके रख लिया सारे लोग दिखवर्मित हो रहे हैं किस पंथ में जाया जाए कौन ठीक है इतो मैं कवीर पंथ की बात किया उससे आगे बढ़िये तो कोई रमानन्दी है कोई आर्समाज है कोई गात्री परिवार है कोई जुग निर्मान मीशन है कोई गांधी निर्मान मीशन है कोई विवेकानन मीशन है कोई बाल जुगे स्वर है कोई सत्पाल जी है कोई सदाफल देव जी है कोई जैगुर देव है कोई रामपाल जी है कोई भगवान रजनीश है कोई बाबा हर्देव सिंग है कोई ठाकुर अनकूल चंद्र जी है कोई रामरहिम सिंग जी है कोई आसुतोष जी महराज है कोई ओमसांती है कोई राधा स्वामी है कोई जैन है कोई बहुद है कोई इसाई है कोई इसलाम है कोई यहूदी है कोई पार्सी है ये समस्या सामने खरी है बंधूँ सारे समस्या से साहब कबीर ने आपको निकाल के बाहर किया और कहा कि अगर कल्यान चाहते हो अगर मुक्ती चाहते हो अगर सुक्सांती चाहते हो तो किसी का लागत किसी का लागत तुम्हारे सरीर पर नहीं है तुम्हारे जीवन में नहीं तुम्हारे जीवन में किसी का लागत नहीं है तुम्हारे जीवन में अगर लागत है तो इन मा का होता है मा से बढ़के इस धर्दी पर कोई दे भी और दे होता नहीं यहां कोई नियम नहीं यहां कोई नियम नहीं जिस माँ ने पैदा किया है जिस माँ ने अपना कल साद्वीज भजन गाई थी माँ बाप से बढ़ कर जग में कोई दूजा नहीं खा जाना माँ से बढ़ के अगर माँ की सेवा परा पाते है किसी का हिम्मत है कि इसका विरोद कर दे है किसी पंथ वाले का हिम्मत कि इस पर लाल कलम आके लगा दे साहिब कभीर ने कहा अगर भगती करना चाहते हो तो सरदा भगती करो और सरदा रखो अपने अपने माम इसलिए कि माँ का बहुत बढ़ा लागल्थ आपके जीवन पर है अगर मा नहीं होती तो आप इस दुनिया संसार को आप नहीं देख पादे वो मा की किर्पा है किसी देवी दुरगा की किर्पा नहीं है मा की किर्पा है कि आपने इस दुनिया को देखा और मा की किर्पा है कि आपने सारे रिशी महरसी सारे बेद पुरान कुरान बाईविल के बारे में जानकारी प्राप्त किया सारे देश विदेश के बातों को जानकारी लिया और सारे निम्न पद से लेकर और उच पद तक आपने सुसोवित किया सारे देवी द्यवता को आपने जाना ये सारा स्रे किसका है इसी मात्री भगती सबसे हमारे पुझ गुरुदेब आचार श्री धर्म सरूप साहिब कहा करते थे मंच से कि बेटा अगर पूरे सरीर का चाम उतार कर और मां के पहर के अगर वो जुत्ती बनवा दे चपल बनवा दे तब भी मां का करजा बेटा से सर्विने बादे यहां आजाईए अपने अपने मां की सेवा में आजाईए इस जितना पंत की चर्चा मैंने किया उस सब खता है किसी की अंगली नहीं उठ सकती है आपके उपर लेकिन जब आप पहिर मुख होते हैं अंतर मुख नहीं जब आप बाहर पूझा के लिए निकलते हैं तो आप किसी देवी का पूजा करते हैं, तो दूसरे लोग किसी देवी का पूजा करें, तीसरे लोग किसी देवी की तो कमी नहीं, माता तो इतना तयार किया गया है, इतनी माता तयार है पूजा के लिए, जिसका बर्लन नहीं, अब जो मा पैदा किया वो भीक मांग रही है, जो माँ आपको पैदा किया वो भीख मांग रही है और पूजा के लिए बहुत सारी माँ तैयार है पूजा कीजिए और माँ के तरफ ज्ञांकने के लिए बेटा तैयार नहीं अनंत देवी देवता के पूजा में जब आप बाहर पूजा के लिए निकलेंगे इसका पूजा करेंगे अगर आपके वल दुर्गा का पूजा करते हैं तो सरस्वती आपसे खुश रहेगी क्या लक्ष्मी आपसे खुश रहेगी क्या खुश रहेगी खुश रहेगी तब आप रागदेश में फस रहेगी याद कर लिए अगर आप राम का मंदिर दरवाजे पर बनवा लिए हैं राम का मंदिर बनवाए हैं क्रिश्न आपसे खुश क्यों रहेंगे कभी आपने हिसाब किया राम ना आपसे खुश होंगे चुके उनका मंदिर आपने दरवाजे पर बनाया क्रिश्न आपसे खुश क्यों होंगे उनका मंदिर आपने नहीं बनाया अगर क्रिस्न का मंदिर आपने दर्वाजे पर बना लिया तो हर्मान जी आपसे खुश क्यों रहेंगे हर्मान जी का मंदिर आपने नहीं बनाया अगर आपने हर्मान जी का मंदिर बना लिया दर्वाजे पर तो महादेब जी आपसे खुश क्यों रहेंगे उनका मंदिर आपने नहीं बनाया अगर महादिव जी का मंदिर दर्वाजे पर आपने बना दिया तो भिसनू जी आपसे खुश क्यों रहेंगे असब देवी देवता का नाम भी आपको मालूम नहीं है पूजा तो छोड़ दी है कोई बेगती पचास को देवता का नाम गिनाईए हमको कोई गिनाएगा किसी को पता तो चपन कुरोटी का पूजा कैसे होगा जब नाम मालूम नहीं है तो पूजा कैसे होगा एक घर में पचीस आदमी हो अब पांच आदमी को भोजन मिले और बीस आदमी को भोजन न मिले उगहर बचेगा की जलेगा बचेगा की जलेगा तो आप कितना भगवान का मता बहने भी और आप लोग होग भी बैठे है कितना भगवान का पूजा कर पाते हैं ये सारा जोट कहुं सचा ही नहीं है अगर आपकी पूजा सच्ची है तो बिल्कुल आपका बिरोधी है मुसल्मान आपका बिरोधी है मुसल्मान वो आपके किसी भगवान को मानने के लिए तयार नहीं है उरम नौमी और बसंत पंजमी महा सिवरात्री महा विष्णु जग, महा रूद्र जग, सचंडी जग या भागवत कथा या होली दिवाली या दुर्गा पूजा, काली पूजा, सरसती पूजा या विष्कर्मा पूजा को मानने के लिए मुसल्मान तयार क्या बिगर गया है उसका क्या मुशलमान के पास बेटा नहीं है कि बेटी नहीं है क्या उसके पास जमीन नहीं है कि मकान नहीं है क्या उसके पास बिजनिस नहीं है कि खेती बारी नहीं है कि नोकरी नहीं है क्या नहीं है कि उपरधान मंत्री नहीं है कि मुक मंत्री नहीं है कि राश्ट पती नहीं है, सच्चाई है क्या, सच्चाई क्या है, हिंदु धरम सच्चा है कि इसलाम धरम सच्चा है, कौन सच्चा है हमारे हिंदु भाई इसलाम को नहीं सुईकार करते हैं कोई नहीं इद बकरीद सुबराद कोई नहीं करता है कोई नमाज अदा नहीं करते है कोई रोजा नहीं रखते है कुछ बिगर कया क्या है कुछ अल्ला बिगारा है आपका इसे असपस्ट हो रहा है सच्चाई कहीं नहीं सद्गुरु कवीर के विचार में सच्चाई दिखाई दे रही अगर कवीर के विचार से अलग थलग होकर आप सुखी जीवन जीना चाहते हैं अगर आप संती में जीवन जीना चाहते हैं अगर आप मुक्ती पाना चाहते हैं तो कताई संभव नहीं है, यह कभी होने वाला नहीं है। अगर हम राम का नाम नहीं जबते हैं, अगर हम मंदिर नहीं जाते हैं, तो हमारा कुछ बिगार होने वाला नहीं है। अगर हम क्रिष्न का नाम नहीं जबते हैं, हमारी कुछ हानी होने वाली नहीं है, अगर हम हमानुमान जी को नहीं भजते हैं, हमारा कोई नुक्सान होने वाला नहीं है, लेकिन अगर कभीर के वीचार से, अगर हम अलग होके चलना चाहते हैं, तो हमारा नुक्सान है, हमारे जीवन में दूख और दिपन्दिया। कल मैंने कहा था कभीर पंथ में तीन बंदगी क्यों हो रही है। और पंथ में नमस्कार परनाम नमस्ते एक बार कभीर पंथ में तीन बंदगी क्यों है। इसलिए कि दुख है तीन, जीवन में दुख है तीन, आधी, ब्याधी, उपाधी, दैहिक, दैविक, भौतिक, और पाप करम है तीन, मन से, भचन से, और कर्म से, गून है तीन, रजोगून, तमोगून, सतोगून, काल है तीन, काम, क्रोध, लोग, और धारा है तीन, इंगला, पिंगला, गंगा, जमुना, सरसती, मैंने कहा था, यह तीन, बंधन, पूरे विष्ट को घेर के रखा है, जिसको हम ब्रह्मा कहते हैं, विष्णू कहते हैं, और महादिव कहते हैं, यह बास्तविक्ता है, काम, क्रोध, लोग, यह तीन, बंधन है, जीव के उपर पड़ाओ, अगर यह तीनों बंधन, आप नहीं हटाते हैं, तो आपका जीवन, बीना नरक बने, यह तीनों गुन नरक बना देगा, आपके जीवन, तीन दुख, पहला है आधी, आधी कहते हैं, प्राकिर्थिक प्रकोप, अभी कुछ दिन पहले, सितलहरी चल लही थी, जारा, सारे लोग दुख से, टाउजर, इनर, स्विंटर, मुफलर, पहर में मोजा, हाथ में दस्ताना, माथा में टोपी, मुफलर, सोने के लिए तोसक तकिया रजाई, लगा के सोते हैं, अभी गर्मी आ रही है, तो दुख से पंखा चलाए जा रहे हैं, अब भादों के अनहरिया रात आ जाए, तो वहां भी हम दुखी हो जाते हैं, अगर पत्थर गिर जाए, तो हम दुखी होते हैं, घर का खपड़ा फूट गया, इस बेस्टस फूट गया, गेहूं मकई खेत में रह गया, गाय भैस को अगर जादा वोजन का पत्थर लगा, तो वो भी मर जाती है, आदमी मर जाता है, अगर ठनका गिर गया, उसमें भी हम दुखी होते हैं, बहुत सारे लोग मर जाते हैं, बाद आ गया, तो बहुत सारे लोग ढूब के मर जाते हैं, अगर लगी हो गई, तो बहुत सारे लोग जल के मर जाते हैं, जोरों का आधी त फान आ गया पेर पवधा घर द्वार घर पर देह पर गिर गया तो उसमें भी चपा के हम मर जाते हैं एक प्रकिर्तिक दुख है सारे लोग इस दुख से दुखी है और दूसरा द्यादी कभी टीवी होगा ये कच्छा तत्व का सरीर बना है इसमें कभी टीवी होगा कभी दम्मा होगा, कभी कैंसर होगा, कभी डाइवेटीज होगा, कभी एड्स होगा, कभी लकवा होगा, कभी पोलियो होगा, कभी काला जार होगा, कभी मलेरिया होगा, कभी बलड प्रेशर होगा, कभी देह में नोचनी होगा, कभी दिनाय होगा, कभी एक जीमा होगा, कभी कभी पेट में दर्द होगा, कभी माथा में दर्द होगा, कभी दांत में दर्द होगा, कभी कान में दर्द होगा, कभी हाँ तूट जाएगा, कभी पेट तूट जाएगा, कभी तड़क ठोकर से आज देखें वेचारे, दो दो आदमी एक घर का आदमी समावत होगा, कभी त कभी पेर पड़से गीर के मर जाएंगे कभी सांप काट लेगा कभी कुता काट लेगा कभी भार रात उरीश नहीं सोने देगा कभी cyn भार रात मच्छर नहीं सोने देगा ये दुख, दुसरा दुख है और तीसरा दुख उपादी है घर घर में सास बहू में जगरा, ननत भावी में जगरा, देवरानी जेठानी में जगरा, पती पतनी में जगरा, पिता पूत्र में जगरा, चाचा भतीजा में जगरा, साला बहनोई में जगरा, ससुर्दमाद में जगरा, भाई भाई में जगरा, पत्टी पतिदार में जग जात-परजात में जहग रहा हिंदू मुशल्मान में जहग रहा हिंदूस्तान पाकिस्तान में इस ये तीन दूख जब से हम लोग मां के गर्व से बाहर आए ये तीन ते इस तीलख से नहीं चाहते हैं क्या जब आचार्ज श्री धर्म शरुप साहिब ने शरीर का त्याग कर दिया उन्हीं का गाया हुआ भजन सोभा यात्रा में गाई जा रही थी अंतिम करी में उस भजन में है वह राह अकेले कटती है वहां नहीं कोई साथ चले अभी तो मा वहने भी बहुत साथी लेकर आई बैठी है आप लोग भी बैठे हैं अम लोग भी बैठे लेकिन जिस दिन इस काया से आप निकलेंगे वो यात्रा आपकी अकेली होगी वहां आपके साथ कोई नहीं वह राह अकेले कटती है वहां नहीं कोई साथ चले उस पार न जाने क्या पाए इस पार का सब कुछ हार चले जहां अभी आप हैं एक एक रिष्टेदार एक से एक धन दौलत एक से एक महल मकान गारी घोरा जहां आप बर्तमान में रह रहे हैं उस सब आपको छोड़ देना सब हार के जाना जहां है वो सब हार के जाना है और उस पार में क्या मिलेगा इसकी गारंटी है इस पार के सब कुछ हारना है उस पार में क्या पाएंगे इसकी कोई गारेंटी नहीं है कुछ तो गारेंटी कीजिए कुछ तो ऐसा कर्म कीजिए बंधुआ माताओ बहनो ये तीन दुख मेरे पीछे पड़ा है और हम दिवाना होके चलते हैं हम रूप के घमंड में हैं हम धन के घमंड में हैं हम बुद्धी के घमंड में हैं हम बल के घमंड में चल रहे हैं पता नहीं है, कवीर सहब कहते हैं, काल खरा सिर उपरे, जागू बिराने मीत, ऐ मीत जड़ा जक्के रहो, जाके घर है गैल में, सोक्यों सुते निचिन्द, और तीन पाप करम भी हमारा है, पहला पाप करम है मन से, मन का तीन पाप है, इर्षया, देश, और अंकार, आपका, अपने परिवार के लोग, आपके चाचा के लड़का, अगर IPS हो गया, आईएस हो गया, तो आपको रातरी में निंद नहीं आएगी, इर्षया से, बात समझ लीजिए, इर्षया से निंद नहीं आएगी, रात रात भर जक्के आप बिहान करेंगे, आपके बगल वाले फ्लेट खरीद लिया है, आपके बगल वाले पचास भी घार जमीन खरीद लिया है, आपको इर्षया होगा, आप रात भर नहीं स्वाएंगे, यह मन का पाप है, इर्षया मन में होता है, आप से कोई बनिया बक्ता है आप से कोई बनिया गाने वाला है आप से कोई बनिया पोस्ट पर आगे है आप को इर्षिया से रात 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 में ये इर्षिया मन का पाप है और दूसरा द्वेश आपका कोई दुस्मन है गाउं में आप देश में रहते हैं इसमर क्यों नहीं जाता है इसका जमीन क्यों नहीं भिक जाता है इसका बेटा इंजिनियर है वो क्यों नहीं मर जाता है ये देश अंदर में छिपा के एक एक आदमी था जिसका उमर साथ वरस हो गया और एक भी बाल बच्चे नहीं थे तो पत्नी ने पती से कही पती देव हम से आपका बंच खंदान नहीं चला तो आप एक दूसरी साधी कर लेगे तो पत्नी के कथना नुसार वो बिचारा दूसरा साधी कर लेगे संजोग देखिए दूसरी पत्नी से एक दो साल बीते बीते एक लड़का पैदा अब तो छोटकी पत्नी का मान समान बढ़ गया उससे लड़का पैदा लिया और बरकी का मान समान घट गया बढ़की छोटकी को अच्छा अच्छा भोजन मिल ला था अब बढ़की को अब गाउं घर के औरस सब जगरा लगाना शुरू कर दिया कहा तू तो खूद अपने दुलहा को विवाह करवा के अपना दूख खरी दिया अब खाव न रोटी ठटाइल सुकल असवजी अब उखाती है भाद दाल सवजी घी तू तो अपने तलवार से अपना गर्दन कात लिया अब राद दिन दोनों में कला जगरा लड़ाई चलने लगा साहिब कवीर कहते है जगरा नितहीं बराईये जगरा बुरी बलाए दुख उपजे चिंता बढ़े जगरा में घर जाए राद दिन जहां कला होगा निश्चित रूप से वहां अमंगल होना है वहां कुछ न कुछ दूर घटना घटना जब राद दिन कला सुरू हुआ बढ़की के मन में इर्श्या हो गया आखिरकार बेटा के चलते इसका मान सम्मान इतना बढ़ गया है भगवान इसका बेटा जो मर जाता तो हमारा इसका मान सम्मान बराबर हो जाए उसके मन में आया इर्श्या की बेटा मर जाए देखिए संजोग लड़ाई लड़ते लड़ते एक दिन उस लड़के को अधसर सापका दिया अब वो लड़का मिर्तु सज्जा पर परा हुआ है अभी है जिन्दा डाक्टर लोग पानी चरहा रहे हैं सुई दे रहे हैं जारने वाले लोग जार रहे हैं पूरे गाउं के औरत मर्द सब रो रहा है ये बेचारा दुनू परानी भी रो रहा है अब बरकी घर में बैठके हांस रही थी अब वो गाठी अब हमारा इसका मांसमान बराबर इभी निपोत्तर हुआ हम भी निपोत्तर हुआ अब हमारा इसका मान सम्मान बराबर यह है इर्श्या और द्वेस और तिसरा अहंकार लोग मन में छिपा के रखते हैं बानी के द्वारा ब्यक्त नहीं करते हैं अंदर में अहंकार है मेरे जैसा धनवान इस गाउं में कौन है इस नगर में कौन है मेरे इतना रूपबान महीला सब भी अपने रूप के हंकार में चलती है पुरुस लोग भी चलते है ये तीन पाप मन का है मन का विकार है तीन इर्षया, द्वेस और अहंकार तो हम सद्गुरू से बंदगी करते हैं सद्गुरू आपका चरन छूकर मैं संकल्प लेता हूँ मैं परतिग्या करता हूँ मैं कसम खाता हूँ कि आज से अपने मन में किसी के परती, इर्षया, द्वेस और अहंकार मैं नहीं रहूँ ये पहली बंदगी है हमारी सद्गुरू से और दूसरा पाप है बचन का बचन का तीन पाप है काली देना जूट बोलना और किसी की निंदा कर हम दूसरी बंदगी करते हैं सद्गुरू से सद्गुरू आपका चरन छूकर मैं परतिग्या करता हूँ संकल्प लेता हूँ कि आज से इस मुह से किसी की निंदा मैं नहीं करूंगा किसी को गाली नहीं दूंगा और किसी के साथ जूट हूँ दूसरी बंदगी और तीसरा पाप है कर्म का कर्म का तीन पाप है चोरी करना हिंसा करना और बेविचार करना तो हम सद्गुरू से तीसरी बंदगी करते हैं सद्गुरू आपका चरंचुकर मैं परतिग्या करता हूँ कि आज से कर्म के द्वारा इस हाथ से किसी का कोई बस्तू मैं नहीं और न किसी जीव का हिंसा करूँगा और न किसी के साथ मैं बेवी चार करूँगा ये तीन बंदगी बीजक में हर जगा साहिब जी चलऊंका टेरो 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 एक बार से भी काम चल सकता था तीन बार कहने का क्या मतलब है ये तीन गून का रस्टा पूरे बिश्य को बान के रखता है इसलिए तीनों रस्टा को काटने के लिए हमारे कवीर पंथ में जैकारा भी तीन बेर लगता है और बंदगी भी तीन बार होती है यही तीन बोलिए यह तीन से बच के आपका जीवन सुकी हो सकता है आपका कल्यान हो सकता है क्या आपकी मुक्ती हो सकती है क्या आपके जीवन में सुक्सांती आ सकती है क्या यह कवीर से कोई नहीं बच के न सकती है और सारे देवी देवता से आप बच सकते हैं उनको नहीं बच के लेकिन कवीर को छोड़ कर और कवीर को त्याग कर आपका मूल था सो कवीर लिया मूल था सो कवीर लिया डाल लिया सूर अपत्ता सब तुलसी लिया और सब भूडे को थोरा थोरी रंबुलवा कहा थोरा थोरी रंबुलवा कहा यानि तुलसी दाजी सुर्बा कहा अनूठा असत बात जुलहबा कहा और कहा सकते बंदूओ मैंने कहा निश्पक्ष भग्दी करना है मात्री भग्दी यहां कोई पक्ष पात नहीं कोई राग द्वेश नहीं कुछ नहीं किसी की अंगली नहीं उट सकती है आपके उपर कि यह भग्दी आपका गलत है इसका कोई डुप्लिकेटिंग भी नहीं कर सकता इस भग्दी का कोई डुप्लिकेटिंग भी नहीं चलेगा कभिर पंती है तो कोई आर्समाद बना लिया ऐसा नहीं चलेगा जब मात्री भग्दी बढ़ा पाएंगे इसका कोई डुप्लिकेटिंग होने वाला कहीं से लिए यह original है एकदम, अब कोई आदमी ऐसा बोलिए, कि क्या इस शरीर पर मा का लागत कितना है, और किसका किसका लागत है, कोई आदमी बोलिए, इस शरीर पर किसका लागत है, और है और किसी का लागत, और दूसरा हमारे पिता जी ने, दूसरा लागत हमारे पिता जी का है शरीर पर, पिता जी ने, मजदूरी करके, किसी का बेगार करके, आधा पेट खाके, फाटल धोती पेन के, और पढ़ाल के लिखाके, आपको इंजिनियर, डाक्टर, प्रफेसर बना रहे हैं। है किसी का लागत ही इस पर, है, बनाया, आपके लिए जमीन खरिदा बेटा के सुख के लिए, आपके लिए मकान बनाया, आपके दूद खाने के लिए गाए भैंस पिता ने खरीद के लाया, आपके चरने के लिए मोटर साइकिल और एसकारपियो बोलोरो फरचूनर खरीद दिया, आपका साधी बिवाह कर दिया, दूसरा किसका लागत है, आप पितरी भगती करें, आप पिता की सेवा करें। सबसे पहला मातरी भगती है, इसलिए कि मा का लागत इस सरीर पर बाराना है, अब पिता का लागत चारना है, इसलिए मा को आगे कर दिया गया है और पिता को पीछे कर दिया है। मातरी देवो भवा, पितरी देवो भवा, इस भगती पर आजाईए आप, सारे पक्षपात को छोड़ दीजिए, कहीं जाना छोड़ दीजिए, मातरी भगती पर आजाईए, पितरी भगती पर आजाईए, और सबसे बरा उद्धार करता मेरा, अपने आप से परिचाय कराने वाला सारे बुरे कर्म को छोडाने वाला सारे मांस मचली तारी दारू गाजा भांग विरी सिग्रेट पांग सो पारी चोरी बैमानी मिलावत बाजी इन सारे पाप कर्मों से सारे बुरे कर्मों से सारी आसकती से निकाला किसने? सद्गुरु ने. सद्गुरु का बड़ा ही उपकार मेरे जीवन पर है. कोई नहीं निकालने वाला है इस अंसार से निकालने वाले एक सद्गुरु है. माता पिता ने चन्म दिया, वो सेवा का मालिक है. चुक्छे माने मुझे बहुत सेवा किया. पिता का सेवा मेरे उपर है. तो हमारा फर्ज बनता है, हमारा आधिकार बनता है, हमारा कर्टब बनता है, कि सेवा के द्वारा माता पिता के कर्ज से, रीन से हम मुक्ति पाज़ें यह बग दी लेकिन सबसे बड़ा उपकार मेरे जीवन पर सद्गुरु का सारे भेद भाव से निकाल कर सारे गलत कर्मों से निकाल कर सारे दुखों से निकाल कर अगर सही में सद्गुरु कवीर का ग्यान मनुस को हो जाए अगर पांच दिन उसको भोजन न मिले तभी उसको दुख नहीं मिलाएगा इतना बड़ा ग्यान एक बार मैं जा रहा था सत्संग में हमारे साथ एक आदमी थे वो रेल से रिटायर किये थे जब मुझपःपूर में गारी गई तो उन्होंने हमसे कहा साहिब जी एक मित्र हमारा है मुझपःपूर में टीटी है उससे हम जड़ा भेट करेंगे हम का की भेट कर लिए भेट करने के लिए उन्दर गए हमको छोड़ दिये बरामदा पर बाहर अंदर जब गए तो टीटी महोदय इनसे अपने घर का दुखरा सुनाना सुरू किया भाई में बटवारा हुआ भाई ने कुछ अधिक संपती ले लिया इनको कम दिया इसके चलते मार पीट हुआ जगरा लड़ाई हुआ ममला फोदारी हो गया यही दुख इनको सुना रहे थे और बाहर में बरामदा पर बैठ के हम सून रहे थे मैंने वहाँ से सद्गुरु कभीर की एक साखी बोल दिया बरामदा पर से कभीर माया बेसया दोनों की एक जात आबत को आधर करे जात न पूछे बाल इतना बात जब मैं बरामदा पर से बोला वो टीटी महोद है दोड के आए बरामदा पर और कहा साहभ जी एक विर और दोहरा दीजिए मैंने दोहरा दिया वो कौपी में लीख लिया और कहा कि आज मेरा सारा दुख दर्द करता अब मैं भाई से लड़ाई नहीं लड़ूंगा अजाता हूं ममलाब सोला कर दूँगा जब साहभ कवीर ने इस धन को बेस्या से तुलना कर दिया तो इसके लिए अब लड़ाई क्या लड़ना है बाते कतम कर देना गया और भाई से केस सोला कर लिया समाप्त कर दिया केस को कहा कि अब लड़ाई लड़ना है कवी साहभ कवीर की बानी ओश्दी है मनुस के जीवन के लिए वो दवा है ओश्दी है कवीर के बिना जीना इस धर्ती पर असंभव है दुख है, कलेस है कस्ट है आपका जीवन दुख में हो जाएगआ साहभ कवीर के बिना तो मैंने कहा सरदा कहां रखना है अपने मां में रखिए सरदा, का करजा बहूत है आपके उपर मां का जितना सेवा हो, आप सेवा करके उरीन हो जाएए पीता का जितना सेवा हो आप जो मंदिर महजित दौर लगा रहे हैं देवी देवता के पीछे जो खर्च कर रहे हैं जो दौर लगा रहे हैं उसम जूट है कहीं सचाई नहीं है ये सचाई है कि जितना खर्च करना हो अपने मापर जितना खर्च करना हो अपने पिता पर ये सचाई है ये वाजिब है और ये सही और पूजा तो गुरू की होनी चाहिए माता पिता की सेवा अब गुरू की पूजा इसलिए गुरू है बरे गुबिंद से मन में देखू बिचार हरी सिर्जे तो बार बार गुरु सिर्जेतो पार सात दीप नोखंड में गुरु से बरा न कोई करता करे जो कर न सके गुरु करे से हुआ गुरु से बरा इस धर्ती पर कोई नहीं है सब के बारे में गुरु जी नहीं बताया बंदू ये तीन साहव कवीर की भग्ति है कल भी मैंने भगती पर चर्चा किया आज भी मैं भगवान राम जब सिवरी के हां गए तो नो परकार की भगती बताए है लेकिन सद्गुरु कबीर ने इस मानव को इस दुनिया बालों को मात्र चार परकार की भगती बताया जिसमें पहली भगती है सर्धा भगती, सर्धा अपने मा में सर्धा अपने पिता में सर्धा अपने सद्गुरु में और सर्धा ये आये हुए अतीती में अतीती ते वो भवा आपके दरवाजे पर जो संत महात्मा तिती के आवे, बिना तिती के आवे उसकी सेवा में आपको चूकना नहीं वही तो आपका भगवान है वही तो आपका पुझ है उसकी सेवा में थोरी सी भी कमी नहीं होनी चाहिए यह चार मुख देवता आपके हैं मातरी देवो भवा, पितरी देवो भवा, आचार्ज देवो भवा और अतीथी दे अतीथी का सेवा होना चाहिए बहुत सारे लोग संत की सेवा में नहीं करते हैं चूक जाते ये बहुत बड़ा गलत बात आप मंदिर में जाके इतना खर्च करते हो मस्जिद में जाके इतना खर्च करते हो बैनात धाम में जाके कल संद जी का रहे थे कि जहां भागबत कथा हुआ मताएं लोग क्या-क्या लेके वहां गई अजहां सत्संग है वहां क्या लेके आई है कुछ लेके आई है संद के लिए कुछ लेके आई है भेट कुछ नहीं लेकिन जहां भागबत कथा हो जहां महा बिसुनू जग हो जहां महा रुद्र जग हो एक जगा का मुझे फड़पूर से पच्छिन एक गाउं है धनया गाउं का नाम है धनया और राजपूत का गाउं है अब बास्तों में लोग धनी है वहाँ पर परमपोजे अब इलाग साहव के बहुत सारे सिस भुमिहार और राजपूत साहव जी के सिस वह लोग हमको बरावर बुलाते हैं वह लोग हमको बरावर बुलाते हैं कार्जकरम में वो बुझते हैं रमा संकर साहव बिहार में पारखी संत अभी भी कम है तो बरावर हमको बुलाते हैं कि साहिब जी थोड़ा अच्छा बोलते हैं पारक्सिधान पर बोलते हैं इसलिए इनको जरूर बोलाया जा तो हमको खावर किये तो हम आये मंच पर गए मंच संचालक ने मुझे बुलाया तो मैं गया उस दिन का चर्चा का विशय हमारा था इस्वर तीन परकार के होते हैं आधी दैवी की स्वर आधी भौती की स्वर और अध्यात्मी की स्वर इतीन इस्वर पर मैंने चर्चा किया लगभग अरहाई तीन घंटा समय बित गया अब मेरे पीछे जारा का समय था मेरे पीछे एक असी पचासी बरस के बुजोर्ग अच्छे घराने के राजबूत थे बनिया कुर्ता धोती बंडी मुफलर टोपी लगा के बैठे थे मैं हटा मन से माइक छोरा अव बिना कहे आके माइक पकल दिया एक बीच दर्शक दिर्गा में एक खुम मोटा तगरा नौजवान मुह में सिखर पराग रखे हुए और हाथ में देखा मैं इतना दूर तक बद्धी बैना धामबला बाने हुए बैठा हुआ था बीच में उससे हमको भै भी लग रहा था कि कहीं कोई गरवर बोला गया तहीं मंगनी में हमरा गरदन घुमा देगा जब मैं हटा वो बैठ गया मंच पर अवो बोलता है बेटा जुगल की सोर तो उठके खाड़ा हो गया हम वोजे ममला आज है गरवर यह कुछ होगा जरूर आज एक पंदरा दिन पहले उसके हां महा बिश्णू चग हुआ था उस ब्यक्ती जुगल की सोर के आँ उसमें उसका लागत था लगभग बीस लाख रुपईया सवा महिन चला महा बिश्णू जग सवा लाख रुपईया का लागत था पिता ने कहा पुत्र से बेटा जुगल की सोर का कि हां पिता जी ये रमा संकर साहब का जो अभी परवचन हुआ तीन इस्वर पर बेटा इससे लगा कि बीसो लाख रुपईया पानी में चला गए सारे लोग ठाक के ले गए बास्तविकता कुछ नहीं है इस जूट में चला गए इस जूट में गया दूसरा बार जब आचार्ज परवर धरम सरूप साहब का कार्ज करम वहां बना जिसमें रंजीत साहब भी गए थे कितना स्वागत उ जुगल की सोर सिंग हमको कहा कि पहले आचार्ज परवर को मेरे दरवाजे पर लाईएगा तब यहां से जाएंगे सत्संग में मैं उनके हां ले गया साहब जी को कितना स्वागत उसने किया साहब जी का और सारे संथ का वह जुगल की सोर सिंग बंदूओं दूसरी भगती साहब कवीर का है पहली भगती तो है सरदा भगती और दूसरी भगती है प्रेमा भगती मानव मात्र से प्रेम माता पिता गुरु अतीती के परती सर्धा और मानव के परती प्रेम वो प्रेम कैसा साहव कभीर ने कहा प्रेम पाठ का चोलना पहीर कभीरू नाच पानिप दिन हो तासको जो तनमन बोले साच कहा पोथी पढ़ी पढ़ी जग मुआ पंडित भया न कोई धाई आखर प्रेम का बढ़ेशो पंडित साहब कबीर कहते हैं कि पढ़ते पढ़ते जगत्र मर गया लेकिन पंडित कोई दिखाई नहीं क्यों? उनका कहना है धाई आखर प्रेम का परसंजूक्त एकार मोहलंग जो प्रेम का परहाई परहाँ वो पंडित है तो बास्तों में प्रेम है क्या? मैंने सोचा उस दिन मैं मैंटिक में था पर रहा था मैंने सोचा प्रेम तो सास बहु में है प्रेम तो पती पतनी में है प्रेम तो गुरु चेला में है प्रेम तो पिता पुत्र में है प्रेम तो साला बहनोई में है प्रेम तो ससुर्थमाद में है अब ही साहब कबीर कौन प्रेम की चर्चा करते है है क्या प्रेम एक आदमी एक भेक्ती से पूछा कि सीता बहन जी ने सत्संग कराई अब उस सत्संग में आपको मैंने नहीं देखा आप कहां थे एक महत्पुर्ण ब्यक्ति से पूछा आपको नहीं देखा आप कहां थे उस ब्यक्ति ने कहा कि मैं एक पंचायत में चला गया पूछा पंचायत कैसा था तो एक लड़का एक लड़की में प्रेम हो गया इसी का पंचायत था उसमें हम चले उस ब्यक्ति ने कहा जब प्रेम में पंचायत हो तो जगरा लड़ाई में क्या होगा है प्रेम में पंचायत किया वज सकता है जरूरी प्रेम हुआ सेवरी और राम के बीच में कोई पंचायती हुई कोई जगरा लड़ाई हुआ कोई ममला फवदारी हुआ प्रेम हुआ मीरा और क्रिस्न के बीच में कोई जगरा लड़ाई कभी हुआ प्रेम हुआ राम क्रिश्न परम हंस और सार्दा देवी के बीच में कोई जगरा लडाई हुआ प्रेम हुआ जय परकास नरायन और परभावती देवी के बीच में कोई जगरा लडाई हुआ फिस लड़का लड़की के प्रेम में पंचैती क्यों हुआ अगर बास्तों में तो उन्हों के बीच प्रेम होता तो पंचैती नहीं होती राम और सवरी के बीच में कभी नहीं पंचैती हुआ मीरा और कृष्ण के बीच में कभी पंचैती नहीं हुआ रामकिष्न परमहंस और सार्दा देवी के बीच में कभी कोई पंचैती नहीं हुआ था इस लड़का लड़की के बीच क्या हुआ प्यार देर आर ग्रेट डिफरेंस बिट्विन प्रेम और प्यार प्रेम और प्यार में धर्ती और आसमान कांतर हो प्यार हुआ था लैला और मजनु के बीच में और प्रेम हुआ था सेवरी और रामकिष्न प्रेम निर्विकार है प्रेम में कोई काम, ग्रोध, लोब, मोह, अंकार नहीं होता है और प्यार में सारे विकार होते है प्रेम होता है आत्मा से आत्मा का मिलन इसका नाम है प्रेम और दे से दे के मिलन का नाम है द्याव